Welcome to exam tak. आज है दो October और दो October के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, एक October को हमारा Current Affairs का वीडियोस नहीं आ पाया था, आज भी नहीं आ पा रहा था, बट मैंने किसी भी तरह से मैंने कहा दो दिन का गैप तो नहीं दे सकता मैं, इसलिए आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। सो टेंशन मत लीजिए, आज का वीडियो जो है आ चुका है। रेगुलर कंटिन्यू रहिए। एक October के भी क्वेश्चन जो है मैं थोड़े एक दो क्वेश्चन आज करवा लिया है, बाकी एक दो क्वेश्चन जो है एक्स्ट्रा कल मैं आपको पूरा कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? एंड फर्स्ट क्वेश्चन सभी को पता है, आज जो है दो October है, महात्मा गांधी जी की जयंती है, साथ में लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती है। ए और बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। दो October को कौन बोलता है, ठीक है ना। दो October को जो है father of nation Mahatma Gandhi की जयंती होती है, आपको याद रखना। अठारह सौ उनसठ में उनका जन्म पोरबंदर गुजरात में हुआ था, ठीक है ना, वो आपको याद ही होगा। बाकी अगर बात की जाए उनकी इंपॉर्टेंट पुस्तकें कौन सी, तो एक हरिजन है, आपको याद रखना है, ये हरिजन पुस्तक जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पत्रिका है एक्चुअल में। एंड इसके अलावा the truth of my life वो भी है उनकी पुस्तक, ठीक है ना। एंड इसके अलावा अगर बात की जाए महात्मा गांधी की, तो वो जो है उन्नीस सौ पंद्रह में अगर बात की जाए नौ जनवरी को साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसी दिन जो है प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। इसके अलावा अगर बात करें महात्मा गांधी के कुछ आंदोलन की, सबसे पहले उन्नीस सौ सत्रह से स्टार्ट होता है चंपारण आंदोलन, जो कि ये होता है बिहार में किसानों के लिए। उसके बाद अब देखो सीक्वेंस मुझे नहीं पता, देख कि सीक्वेंस इन the sense कि मैं जो है जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मुझे पता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद अगर बात की जाए अगले साल उन्नीस सौ अट्ठारह में अहमदाबाद में कुछ हुआ था। एंड इसके अलावा इंपॉर्टेंट अगर बात की जाए तो फिर हुआ था उन्नीस सौ बीस का असहयोग आंदोलन, ठीक है ना। असहयोग आंदोलन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट था महात्मा गांधी का, जो कि दो हज़ार बाईस तक चला। उसके बाद चौरी चौरा हत्या कांड के बाद, मतलब कांड के बाद जो है ये असहयोग आंदोलन को स्टॉप करना पड़ा। एंड उसके बाद अगर बात किया सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में हुआ, दांडी यात्रा भी इन्हीं के बीच में थी। एंड इसके अलावा अगर बात की जाए नाइनटीन थर्टी टू में पूना पैक्ट हुआ था महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में, वो भी इंपॉर्टेंट। नाइनटीन थर्टी वन में गांधी इरविन समझौता हुआ था। तो ये सब सीक्वेंस आपको वैसे तो याद ही होगा हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री में। वैसे मैं इन पे जो है अगर बात की अभी तो राजनीति विज्ञान और Current Affairs का जो है वीडियो जा रहे हैं टू पॉइंट जीरो चैनल पर। बाकी जब भी मैं आराम से वीडियो बनाऊंगा, अगर आज का ये वीडियो भी जो है मैं पहले इसी पीडीएफ को प्रिपेयर करके जो है पूरा होता तो काफ़ी आपको कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स भी मिलती, बट मैंने जैसे आपको बताया आज का भी वीडियो नहीं आने वाला था, बट आ गया, ठीक है ना। तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो आपको डिटेल्स इंपॉर्टेंट मिलनी चाहिए वो आपको मिल गई है। इंपॉर्टेंट रखना है महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री दोनों की जयंती मनाई जाती है, तो आपको सिर्फ एक वाले ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है। लाल बहादुर शास्त्री जो है भारत के दूसरे फुल टाइम प्राइम मिनिस्टर थे। वैसे जवाहरलाल नेहरू की नाइनटीन सिक्सटी टू में जो है डेथ हो गई थी, उनके बाद जो है गुलजारी लाल नंदा को जो है कुछ समय के लिए मतलब जो है कार्यकारी प्रधानमंत्री अपॉइंट किया और उसके बाद अगले प्रधानमंत्री बने लाल बहादुर शास्त्री। शांति प्रिय कहा जाता है इनको।
इनके बारे में मेन याद क्या रखना, 1965 का अगर बात किया पाकिस्तान इंडो पाक वॉर जो है ये इनके टाइम पर होता है। 64 में शायद डेथ हुई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू की, 62 में तो वॉर हुआ था एंड 1964 में जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू की हो गई थी डेथ। उसके बाद बने लाल बहादुर शास्त्री और 1965 में आपको पता होगा इंडो पाक वॉर के बाद अगर बात की 1966 की शुरुआत में जो है ताशकंद में समझौता हुआ था, प्रसिद्ध ताशकंद समझौता, जिसमें जो है यूएसएसआर का सिटी है एक ताशकंद, वहाँ पर समझौता हुआ था। आज के टाइम पे ताशकंद आपको मिलेगा उज्बेकिस्तान की कैपिटल, लेकिन उस समय ये सब यूएसएसआर का ही पार्ट था। वहाँ पर इनकी जो है सस्पिशियस डेथ हो जाती है, जिसकी मिस्ट्री आज तक किसी को नहीं पता है। तो ये थी लाल बहादुर शास्त्री की भी स्टोरी, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखना है। एंड इन दोनों के समाधि स्थल से संबंधित अगर क्वेश्चन बन जाए तो वैसे कोई इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना। महात्मा गांधी का तो सबको पता है, राजघाट जो है ये महात्मा गांधी जी की समाधि स्थल है। लाल बहादुर शास्त्री की क्या है, आ, यहाँ पर इनकी शांति घाट, ठीक है ना, तो ये भी आपको याद रखना है। शांति घाट जो है ये इनकी है। इसके अलावा काफ़ी सारे जो है समाधि स्थल पर जो है अलग से मैं वीडियोज बनाऊंगा, शॉर्ट ट्रिक। नेक्स्ट अगर बात की जाए, ये है सेकंड क्वेश्चन आज का, वो फर्स्ट क्वेश्चन था, ये है सेकंड क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नजला बोडेन रोमधाने ये जो है किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो नजमा बोडेन रोमधाने जो है ये ट्यूनिशिया की फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है नजना बोडेन। इनके दो वर्ड याद रख लो तो भी काम चल जाएगा, नजना बोडेन याद रख लो आपको जो है ऑप्शन में मिल जाएगा। तो ट्यूनिशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। अच्छा, ट्यूनिशिया मतलब हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? एक्चुअली में यहाँ पर दो तीन महीने पहले जो है यहाँ के जो राष्ट्रपति थे उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को हटा दिया, ये बताकर कि आपने कोविड नाइन्टीन को सही तरीके से हैंडल नहीं किया एंड ये सब। उसके बाद इन्होंने जो है यहाँ के जो राष्ट्रपति थे उन्होंने संविधान में बड़े मतलब जो है बहुत ही ज़्यादा बदलाव कर दिए और जो संविधान में प्रधानमंत्री की पावर होती थी वो अपने पास ले ली और अब एक तरह से जो है ये नाम के ही प्रधानमंत्री रह जाएंगे नजला बोडेन, जिनको अभी अपॉइंट किया है दो महीने बाद में। और ये ट्यूनिशिया की कैपिटल मिलेगी ट्यूनिश, आपको याद रखना है। एंड ये जो अगर बात की जाए तो ये इस तरह से है। अच्छा, ट्यूनिशिया आपको मैप में कहाँ पर मिलेगा? तो जैसे मैंने आपको बताया पहले से मैं मैप तो इंक्लूड नहीं कर पाया, बट मैं आपको जरूर से बता दूंगा ट्यूनिशिया मैप में कहाँ पर मिलेगी। ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट मान लीजिए, ठीक है ना। ऊपर क्या मिलेगा आपको? भूमध्य सागर मिलेगा पूरा का पूरा। उसके बाद जो है यूरोप स्टार्ट हो जाता है, तो ये भूमध्य सागर है और इधर मिलेगा अफ्रीका। अफ्रीका में अगर बात की यहाँ पर मिलेगा एक अल्जीरिया एंड लीबिया। तो लीबिया एंड अल्जीरिया से घिरा हुआ छोटा सा देश है, सबसे उत्तरीतम देश है अफ्रीका का ट्यूनिशिया, जो कि भूमध्य सागर, अल्जीरिया और लीबिया इन तीन देशों के साथ जो है सीमा बनाता है। ट्यूनिशिया के बारे में ये आपको याद रखना है, नजला बोडेन। अच्छा, एक फेमस वर्ड है अरब स्प्रिंग, ठीक है ना, शायद आपने नहीं सुना होगा। अरब स्प्रिंग का मतलब क्या है, जो अरब देश है ना, यहाँ से स्टार्ट हुआ नॉर्थ अफ्रीका, एंड उसके बाद जो है कुछ अरब कंट्रीज में भी ये फैली थी अरब स्प्रिंग। अरब स्प्रिंग का मतलब जो है इन अरब कंट्रीज में, इन अफ्रीकन कंट्रीज में जो है तानाशाह बहुत ज़्यादा होते थे। पहले जो है शासन करने में तानाशाह होते थे। और ये पहले मतलब कि 2005-6 के आसपास की बात है, 2009-10, तो इसी टाइम पे जो है यहाँ पर तानाशाह होते थे। तो ट्यूनिशिया जो है ना यहाँ से स्टार्ट हुआ था एक बहुत ही बड़ी रिवॉल्यूशन। उसके बाद जो है ये बहुत सारे देशों में फैली, लीबिया में फैली, इजिप्ट में फैली, ये इन सब देशों में फैलने के बाद जो है ये जब जो है अरब स्प्रिंग के नाम से जाना जाता था। तो ये आपको याद रखना, ट्यूनिशिया से अरब स्प्रिंग की भी शुरुआत हुई थी। लीबिया के जो है तानाशाह कौन थे? गद्दाफी थे ना, मोहम्मद गद्दाफी, जिनके नाम पे लाहौर में स्टेडियम बना हुआ लीबिया के राष्ट्रपति का, तो उनको भी हटना पड़ा था इस अरब स्प्रिंग के कारण। नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंड किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बन सकता है। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने एक October से ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को बंद करने का फैसला किया है। यानी कि अगर बात करें ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड OFD को जो है अभी ऑफिशियल रूप से बंद कर दिया, शट डाउन कर दिया। एंड इसके जो भी कामकाज थे, इसके जो भी कर्मचारी थे, इसके जो भी अगर बात के सेंटर्स थे, उनको सात अलग-अलग पब्लिक सेक्टर्स की जो कंपनियां हैं उनमें बांट दिया जाएगा। ये कंपनियां किसकी होगी? तो ये hundred percent government of India की है। हालांकि आने वाले टाइम में बेच दिया तो वो उसकी कोई गारंटी नहीं है। बाकी अभी के टाइम पे इन सात जो हैं अलग-अलग कंपनियों में इसको बांट दिया है। अभी मैं आपको आगे पूरी डिटेल दूंगा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के बारे में। राजनाथ सिंह जी अभी रक्षा मंत्री है, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। एंड इसके बारे में जो डिटेल्स हैं वो मैंने अगली स्लाइड में डाली है, ये ज़रूर से आप लोग जो हैं इनको ज़रूर से देख के जाना। अगर बात की जाए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की, वैसे 1780 के आसपास में जो है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को और किसी नाम से कोलकाता में स्थापित किया था। उसके बाद जो 1801 में पावर गन फैक्ट्री नाम से जो है इसको स्थापित किया गया था। अगर बात किया अंग्रेजों के द्वारा, ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही इसको स्थापित किया था कि यहाँ पर आर्म्स, वेपन्स या जो भी अगर बात के मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं वो इस बोर्ड, फैक्ट्री बोर्ड के द्वारा बनाए जाते थे। उसके बाद 1979 में जनता दल की सरकार ने इसका नाम बदल दिया, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड कर दिया, ठीक है ना। तो ये 1979 के बाद ही ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड इस नाम से चल रही है। एंड ये क्या करती है, स्पेशली सप्लाई करती है arms, ammunition and clothing to the armed forces in India. तो यहाँ पर जो है भारत की जो भी सेनाएं हैं वहाँ पर एम्यूनेशन, आर्म्स, जो कपड़े हैं वो सब सप्लाई करती हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे इतनी इंपॉर्टेंट संस्था है फिर इसको क्यों क्लोज कर दिया एंड अब क्या होगा इनके आगे। तो ऐसा नहीं है कि अब ये जो है आर्म्स कम्युनिकेशन ये सब एम्यूनेशन जो है ये नहीं मिल पाएगा आर्मी को। एक्चुअल में अभी इनको जो है सात अलग-अलग प्राइवेट सेक्टर मतलब पब्लिक सेक्टर की कंपनीज में बांट दिया, वो अलग-अलग तरीके से काम करेंगे। इसके 41 फैक्ट्रीज थी जिसमें सत्तर हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ थे। एंड इनका अगर बात करें 90,000 करोड़ का टर्नओवर था हर साल का इस कंपनी मतलब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का। लेकिन इसको भी जो है सात अलग-अलग कंपनी में एंड ये जो कर्मचारी है इनको भी अलग-अलग कंपनियों में बांट दिया जाएगा। सेवन अलग-अलग अगर बात करें डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट्स बनी हुई है, DPSU कह सकते हैं आप लोग शॉर्ट में। तो ये जो है इनमें बांट दिया जाएगा। ये थी इतनी सी डिटेल आपको याद रखनी है।
अब नेक्स्ट है चौथा क्वेश्चन एंड फोर्थ क्वेश्चन आपको अगर मैं बताऊं सही में रियल में तो मोस्ट वाला इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारतीय महिला टीम ने पहला डे नाइट टेस्ट किसके खिलाफ खेला है? तो भारतीय महिला टीम ने पहला पिंक बॉल टेस्ट मैच जो है ये खेला है हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, शायद अभी चल भी रहा है अभी तक, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ये मैच खेला है। कहाँ पर हुआ है ऑस्ट्रेलिया में? तो ये क्वींसलैंड में हुआ है ऑस्ट्रेलिया में, इंपॉर्टेंट याद रखना। एंड ऑस्ट्रेलिया का क्वींसलैंड मतलब एक पूरा पूरा प्रदेश है, वहाँ पर किसी शहर में हुआ है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ऑस्ट्रेलिया जरूर से याद रखना कि किसके खिलाफ हुआ है, तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हुआ है। अच्छा, पहला डे नाइट टेस्ट, जी हाँ बिल्कुल, तो इसकी कप्तानी किसने की? मिताली राज ने जो है इसकी कप्तानी की थी एंड ये था पहला डे नाइट टेस्ट। अच्छा, भारतीय जो पुरुष टीम है उसका पहला डे नाइट टेस्ट मैच किसके खिलाफ था? आपको पता होगा 2019 कोलकाता ईडन गार्डन में बांग्लादेश के खिलाफ हुआ था और जिसमें विराट कोहली ने दोहरा शतक भी लगाया था। इसी तरह से कुछ रिकॉर्ड यहाँ पर भी बनाए, अभी आपको बताएंगे। एंड अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की महिला टीम ने सबसे पहले जो है वुमेन्स मतलब जो है डे नाइट टेस्ट मैच खेला था। एंड अगर बात करें ओवरऑल भी, तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में ही एडिलेड, एडिलेड जो सिटी है वहाँ पर 2016 में जो है पहला टेस्ट मैच जो है, पहला डे नाइट टेस्ट मैच खेला गया था। नेक्स्ट अगर बात करें इस मैच में जो है कुछ रिकॉर्ड बनाए, वो रिकॉर्ड मैं आपको बता दूं स्मृति मंधाना के नाम पर। स्मृति मंधाना ने यहाँ पर जो है अगर बात की जाए पहले ही डे नाइट टेस्ट मैच में शतक बना दिया है, ये रिकॉर्ड अपने नाम के किया। Smriti Mandhana scored her maiden test ton in one off match against Australia at Queensland और इनका भी जो है पहला शतक है ये टेस्ट मैच में। In the process Mandhana became the first Indian women to score a ton in pink ball cricket. And इस तरह से कारनामा करने वाले विराट कोहली भी बने थे, उन्होंने भी जो है पिंक बॉल टेस्ट में पहली बार शतक बनाया था एंड ये यहाँ पर स्मृति मंधाना ने बना दिया। स्मृति मंधाना की अगर बात की जाए तो Smriti Mandhana and Indian hockey team की कैप्टन जो है रानी रामपाल, इन दोनों ने अगर बात की जाए तो इन दोनों को ब्रांड एम्बेसडर किसने बनाया था, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए अभी स्मृति मंधाना एंड रानी रामपाल को ब्रांड एम्बेसडर किसने बनाया था। नेक्स्ट अगर बात किया पांचवें क्वेश्चन की, हाल ही में एनएसडीएल की एमडी एंड सीईओ कौन बनी? तो एनएसडीएल की एमडी एंड सीईओ कौन बनी? अभी बनाई गई है पद्मजा चुंदरू। पद्मजा चुंदरू का नाम सुनकर आपको लग रहा होगा कि कहीं ना कहीं इनका नाम सुना है। इंडियन बैंक के एमडी एंड सीईओ रह चुके हैं पद्मजा चुंदरू एंड हाल ही में ये जो है यहाँ से रिटायर हुई हैं। शांतिलाल जैन जो है ये इंडियन बैंक के नए एमडी एंड सीईओ हैं, इनका नाम याद रखना। और पद्मजा चुंदरू यहाँ से रिटायर होने के बाद एनएसडीएल की जो है एमडी एंड सीईओ बन चुके हैं। नागेश्वर राव की जगह लिया इन्होंने। एंड बी सरस्वती, आपको ये नाम याद रखना है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड इनको मिला है। अच्छा, एनएसडीएल की फुल फॉर्म क्या है ये थोड़ी सी जान लीजिए, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। एनएसडीएल का मतलब है नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरीज लिमिटेड, तो ये इसकी फुल फॉर्म है। भारत में इस तरह से सिक्योरिटी डिपॉजिटरी दो प्रकार की है, एक तो एनएसडीएल है एंड एक अगर बात के आईएसडीएल है शायद, ठीक है ना, यानी कि इंडियन सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड। तो इस तरह से ये दो भारत में काम करती हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है छठा क्वेश्चन, एंड ये छठा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर बात की जाए तो। वैसे सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही होते हैं, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्यों बोलते हैं, कई बार हो जाता है फ्लो फ्लो में भी, एंड ज़्यादातर जो मैं बोलता हूँ वो क्वेश्चन सही में रियल में इंपॉर्टेंट रहते हैं। हाल ही में किस खेल से संबंधित है रुपिंदर पाल सिंह जिन्होंने संन्यास ले लिया है? तो क्वेश्चन बनता है रुपिंदर पाल सिंह जो है किस खेल से संबंधित है, वैसे ये हॉकी से संबंधित है एंड इन्होंने हाल ही में जो है संन्यास की घोषणा कर दी है। अच्छा, तो ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? तेरह साल का करियर था, इकतीस साल महज इनकी अभी उम्र हुई है और स्पोर्ट्स की दुनिया में इकतीस साल भी काफ़ी होता है कई खेलों में। एंड ये हॉकी से संबंधित है। हाल ही में जो है आपको पता होगा टोक्यो ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने कांस्य पदक जो जीता है उसके ये सदस्य थे, मतलब उस टीम में ये थे रुपिंदर पाल सिंह, इसीलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उस टीम के कैप्टन कौन थे? तो मनप्रीत सिंह उस टीम के कैप्टन थे, लेकिन रुपिंदर पाल सिंह जो है उस टीम में खेल रहे थे और हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। इन्होंने कहा है कि युवा खिलाड़ियों को आगे बढ़ने का मौका दिया जाए, इसलिए आपको याद रखना है। हॉकी में भी ग्यारह ही प्लेयर होते हैं एंड हॉकी वर्ल्ड कप से संबंधित आपको क्या याद रखना, 2018 वर्ल्ड कप कहाँ पर हुआ था? भुवनेश्वर में, और 2023 का कहाँ पर होगा? तो ये भी होगा उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में। उड़ीसा के राउरकेला में जो है भारत का सबसे बड़ा hockey stadium Birsa Munda stadium बनाया जा रहा है। एंड इसके अलावा अगर बात की उड़ीसा गवर्नमेंट ने जो है दस साल के लिए हॉकी इंडिया का टीम स्पॉन्सर की घोषणा की है, जो कि होगी उड़ीसा सरकार, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर सातवें क्वेश्चन की, सातवां क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में जो है कौन सा दिवस एक October को मनाया जाता है? तो एक October को अगर बात की जाए तो ये कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अनुवादक दिवस, अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस। उपरोक्त सभी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ये आपको याद रखना है। उपरोक्त सभी बिल्कुल करेक्ट है। अंतर्राष्ट्रीय अनुवादक दिवस यानी कि ट्रांसलेटर्स डे, एंड इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस, जो कॉफ़ी है उसके स्वास्थ्य को लेकर जो है अच्छे जो इफेक्ट है, काफ़ी सारे बैड इफेक्ट भी होते हैं, लेकिन जो अच्छी बातें हैं वो बताने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस मनाया जाता है 2015 से। एंड इसके अलावा विश्व शाकाहारी दिवस, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है, एक October को ये भी डे मनाया जाता है। तो तीनों दिवस से आपको याद रखना है। शाकाहारी वैसे किसी जो है रिलीजन से संबंधित नहीं है, शाकाहारी होना जो है एनवायरनमेंट के लिए भी काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्पफुल होता है, ये आपको याद रखना। तीनों दिवस जो है अंतर्राष्ट्रीय अनुवादक दिवस, कॉफ़ी दिवस और शाकाहारी दिवस।
वैसे मैं आपको बता दूं एक तारीख को जो है मतलब कौन से डे मनाए जाते हैं, इस तरह से बताऊं अगर तो एक जनवरी को जो है हमारा जैसे डीआरडीओ का स्थापना दिवस होता है, ठीक है ना। एंड एक फरवरी को जो है अगर बात करें कोस्ट गार्ड का स्थापना दिवस होता है, तो एक फरवरी को कोस्ट गार्ड का हमारा जो है इंडियन कोस्ट गार्ड का डे होता है। उसके बाद एक मार्च को इंपॉर्टेंट नहीं, एक अप्रैल को जो है अगर बात करें आप मान सकते हैं कि आरबीआई की स्थापना दिवस भी होता है एक अप्रैल को। उसके अलावा एक मई को मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला डे होता है विश्व श्रमिक दिवस, वर्ल्ड लेबर डे। एंड इसके अलावा अगर बात एक जुलाई को फिर इंपॉर्टेंट डे आ जाता है एसबीआई का डे, जीएसटी का डे, डॉक्टर्स डे, ये सब एक जुलाई को मनाते हैं। एंड उसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर जो है एक सितंबर को मुझे डे याद नहीं आ रहा है, एक अक्टूबर को आपको ये याद रखना, फिर ये तीनों। तो इस तरह से आपको याद रखना है एक जनवरी, एक फरवरी, एक अप्रैल, एक मई और एक जुलाई, काफ़ी डे याद हो गए। वैसे नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन, ये है हाल ही में एनबीए यानी कि नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये जो है एनबीए के ब्रांड एम्बेसडर अगर बने अभी जो है रणवीर सिंह, तो ये आपको याद रखना रणवीर सिंह का नाम, ये एनबीए के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। वैसे अगर मैं बता दूं आपको तो हाल ही में काफ़ी सारे कुछ ब्रांड एम्बेसडर भी बने हैं, लेकिन इस साल जो भी ब्रांड एम्बेसडर बने उनकी प्रॉपर लिस्ट बनाकर मैं आपको दे दूंगा ताकि आप लोग एक साथ में याद कर पाए। तो यही था आज का कंप्लीट वीडियो जिसमें मैंने आपको जो है काफ़ी सारी चीज़ें बताई। हालांकि आज का वीडियो जो है इतना डिटेल नहीं रहा जितना हम लोग पिछले कुछ दिनों से कर रहे हैं, बट कोई बात नहीं, ठीक है ना, वीडियो आपको मिल गया। अब ये है आज का क्वेश्चन कि फूमियो किशिदा जो है किस देश के प्रधानमंत्री बने। वैसे मैं डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ सकता था, लेकिन इस नाम से आप इतने फेमिलियर हैं नहीं एंड स्पेलिंग वगैरह, तो इसलिए आप लोगों को सिर्फ उस देश का नाम बताना है, उस देश के बारे में डिटेल लिखनी है। फूमियो किशिदा जो है किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं, मुझे पता है जिन्होंने भी पिछला वीडियो देखा था सबको पता है इनके बारे में, तो कमेंट बॉक्स में कर लीजिए। वीडियो को शेयर जरूर से कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।